फ्रेंड्स, लग रहा है ना बहुत ही crispy ये नाश्ता, बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही झटपट बन करके रेडी हो जाता है और बहुत ही आसान तरीके से बनता है। कम चीज़ों में ये नाश्ता आपका बन करके रेडी हो जाएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा और बगैर स्किप किए हुए देखिएगा। तो इस रेसिपी को हमने किस तरीके से बनाया है, चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने पोहा लिया है। पोहा आप कोई सा भी ले सकते हैं जो आपके यहाँ खाने में यूज होता हो, वो पोहा आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और मतलब पतला वाला हो, मोटा वाला हो, जो आपके यहाँ उपलब्ध होता हो, वो आप पोहा आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन दबा लीजिएगा, जिससे कि हम जो भी नया वीडियो लेकर के आएँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। तो फ्रेंड्स, इस पोहे को हमें सबसे पहले फ्रेश करके धुल लेना है अच्छे से। दो तीन पानी हम पोहे को धुलेंगे। तो इस बर्तन, ये बाउल हमारा थोड़ा छोटा है तो इसमें हम धुल नहीं पाएंगे इसको। तो इसको धुलने के लिए हमें बड़े बर्तन की ज़रूरत पड़ेगी फ्रेंड्स। तो चलिए इसको हमें एक अलग बाउल में ऐड कर लेते हैं इस पोहे को और ऐड करके अच्छे से हमें इसको दो तीन पानी धुल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने पोहे को बड़े बाउल में ऐड करके इसको धुल लिया है और धुल करके अच्छे से रेडी कर लिया फ्रेंड्स। इसे हमें पाँच मिनट के लिए मतलब कि इसको ढक करके रख देना है धुलने के बाद। और धुलने के बाद फ्रेंड्स, इसमें ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, बस उतना ही पानी ऐड करना है जिसके मॉइस्चर से खूब अच्छे तरीके से पोहा हमारा फूल जाए। और अब देखिए हमारा पोहा खूब अच्छे तरीके से फूल चुका है। और अब इस पोहे में हमें ऐड करना है आलू। तो हमने यहाँ पे देखिए आलू लिया है, उबले हुए आलू हैं हमने लिए हैं। जो आलू को हमने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और कद्दूकस करके इसको हमें इसमें ऐड करना है। तो इसमें थोड़ा कद्दूकस करने के बाद थोड़ा सा अच्छे से इसको देखिए इसी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। वैसे कद्दूकस करने के बाद इसमें जितनी भी गुठलियाँ होती हैं फ्रेंड्स अच्छे से मैश हो जाती हैं, इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं बचती हैं। तो इसी तरीके से देखिए हमने आलू को अच्छे से मिक्स करके रेडी कर लेना है। और अब इसके बाद ये बाउल जो हमने बाउल में पोहे को भिगो करके रखा है उसको हम ले लेंगे और पोहे में इस आलू को हम ऐड करेंगे। जो हमने उबले हुए आलू लिए हैं फ्रेंड्स, इसको हमें पोहे में ऐड कर देना है अच्छे से। और ऐड कर देने के बाद इसको हमें इसमें मिक्स करना है। तो जितना हमने देखिए पोहा लिया था उतना आलू लिया था उतना हमने पोहे में ऐड कर दिया अच्छे से। और अब इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे ये लहसुन अदरक का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट हमने ऐड किया। आप चाहें तो कूटा हुआ लहसुन अदरक भी ऐड कर सकते हैं, ऑप्शनल है, अगर आपको ऐड करना है तो ऐड करिए, वरना स्किप कर सकते हैं। तो देखिए हमने एक चम्मच यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। और अब इसके बाद हमें इसमें क्या क्या मसाले ऐड करने हैं वो हम आपको बताएंगे। स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा फ्रेंड्स, जिससे कि आपकी भी रेसिपी परफेक्ट तरीके से बने। यहाँ पे देखिए हमने एक प्याज ले लिया है। प्याज को हमने बारीक टुकड़ों में काट लिया था। प्याज को हमने देखिए यहाँ पे ऐड कर दिया। और अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हरा धनिया। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा हरा धनिया बारीक टुकड़ों में काट करके ले लिया है और एक हरी मिर्च भी हमने बारीक टुकड़ों में काट करके ले ली है, इसको हम ऐड कर देंगे। आप चाहें तो हरी मिर्च को अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ कूट कर भी डाल सकते हैं, मगर हमने यहाँ पे देखिए काट करके ही ऐड किया है।
क्योंकि हमने यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट बना बनाया ऐड कर दिया था, इसलिए हरी मिर्च को हमने काट करके ऐड कर दिया। और अब टेस्ट के हिसाब से हम यहाँ पे ऐड करेंगे मैगी मसाला। आप चाहें तो अपने हिसाब से कोई भी मसाला ऐड कर सकते हैं जो आपके पास उपलब्ध हो। और यह मैगी मसाला हमने ऐड किया है फ्रेंड्स, ऑप्शनल है इसको ऐड करना। आप चाहें तो इसकी जगह पे आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे हमने खड़ा जीरा ऐड कर दिया है। यहाँ पे आप जीरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच ऐड कर दी। और अब इसके बाद यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है हरा हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर ऐड कर देने के बाद इसमें हमें ऐड करना है फ्रेंड्स नमक। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करिएगा, जितना आप नाश्ता बना रहे हो कम ज़्यादा मात्रा में उस हिसाब से भी ही नमक ऐड करिएगा, वरना आप नमक ज़्यादा हो सकता है आपके नाश्ते में। तो देखिए नमक ऐड कर देने के बाद अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से हाथों से गूँथते हुए मिक्स करना है। फ्रेंड्स अच्छे से इसमें हमें अभी कहीं पानी का यूज़ नहीं करना है, सिर्फ मतलब कि आलू और पोहे को ही अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि पोहा भी हमारा धुला हुआ है और आलू में भी उबली हुई आलू है तो इसमें भी मॉइस्चर होता है। तो अच्छे तरीके से इसको हमें इसी से मिक्स करना है और मिक्स करते हुए प्रॉपर तरीके से इसका अच्छा सा डो हमें बना करके रेडी करना है। तो देखिए फ्रेंड्स कितना परफेक्ट डो बन करके रेडी हुआ है। इसमें हमने कहीं भी पानी का यूज़ नहीं किया फ्रेंड्स, इस चीज़ का खास ख्याल रखिएगा, पानी मत ऐड करिएगा। और अगर आपको मतलब कि थोड़ा इसको किस हिसाब से नाश्ता बनाना है उस हिसाब से अगर थोड़ा गीला रखना है तो आप जब पोहा धुलें तो उसमें थोड़ा पानी छोड़ दें तो अच्छे तरीके से आपका पोहा फूल जाएगा। उसके बाद आपका नाश्ता परफेक्ट तरीके से बने। देखिए इस बेटर को इधर हमने चकला ले लिया है। अब लोहिया को बढ़ाते हुए देखिए हमें चकले पे ऐड कर लिया है लोहिया बना करके। और अब इसको मतलब कि सेम हाथों से अच्छे से सेट करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे बेलन का भी यूज कर सकते हैं और इसको बेलन से हल्के हाथों से बेल करके सेट कर सकते हैं। देखिए हमने इसको हाथों से ही सेट कर दिया है। आप चाहें अब इसको साइड से इसको मतलब कि कोने को निकाल सकते हैं आप चाहें तो, बट देखिए हम इसी तरीके से इसमें कट लगा लेंगे, इसमें हमें कोई कॉर्नर नहीं निकाल रहे हैं हम। और इसी तरीके से देखिए इसको सेट करते हुए अच्छे से कट कर लेंगे। एक साइड से देखिए हमने इधर कट लगा लिया है और अब इसी तरीके से हम दूसरे साइड से भी इस पर अच्छे से कट लगा करके रेडी कर लेंगे। और कट लगाने के बाद देखिए इसको हमें अच्छे से ले लेना है। कितने अच्छे पीसेस इसके कट करके रेडी हुए हैं फ्रेंड्स। और इसी तरीके की सेम क्वांटिटी में इसको हमें काट करके रेडी कर लेना है। अब इसको हमें ट्रायंगल शेप में काटना है। तो देखिए फ्रेंड्स एक पीस को हमने उठा करके इस तरीके से आपको बताया है। इसी तरीके से हमें सारे नाश्ते को लोहिया लेकर के अच्छे से बना करके रेडी कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा कितना अच्छा बेहतरीन नाश्ता बन करके कट के रेडी हो गया है। और अब इसको हमें फ्राई करना है फ्रेंड्स। आप चाहे तो मतलब कि इसको थोड़ा बड़े बड़े पीस में काट करके पैन पे भी फ्राई कर सकते हैं, मगर हम इसको ऑयल में फ्राई कर रहे हैं। तो इधर देखिए गैस की फ्लेम को ऑन करके कढ़ाई रख दी है।
और कढ़ाई में हमने रिफाइंड ऑयल ऐड कर दिया। आपके यहाँ जो भी ऑयल खाने में यूज़ होता है वो आप ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। और ऑयल हमारा लगभग गर्म हो चुका है। अब इसमें एक एक करके इन नाश्तों को हमें ऐड करना है और ऐड करके अच्छे से फ्राई करना है। तो देखिए इसी तरीके से हम नाश्ते को एक एक करके ऐड करेंगे। जितना एक बार में कढ़ाई में ऐड हो जाए उतना हम नाश्ते को ऐड कर लेंगे। और सेम तरीके से सारे नाश्ते को ऐड करके और फिर इसके बाद इसी तरीके से हम इसको पकने देंगे। फ्रेंड्स, सेम तरीके से हमें सारे नाश्ते को बना करके इसी तरीके से काट करके अच्छे से पका लेना है। बहुत ही झटपट ये आपका नाश्ता बन करके रेडी हो जाएगा। अब दो ढाई मिनट तक इसको एक साइड से हमें पकने देना है। गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखिएगा। और अब देखिए एक साइड से हमारा नाश्ता लगभग पक चुका है तो इसको हमें दूसरे साइड से पलट लेना है। फ्रेंड्स, प्याज इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको ऐड करना है तो ऐड करिए, वरना बगैर प्याज के भी बहुत ही crispy आपका नाश्ता बन करके रेडी हो जाएगा। कितना अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स देखने में। और जैसा कि त्योहारों का सीज़न चल रहा है तो इस टाइम पे अलग अलग नाश्ते की ज़रूरत पड़ती है तो आप एक बार इस नाश्ते को बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा। और आपको हमारा ये बताया हुआ तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए फ्रेंड्स, कितना crispy ये नाश्ता बन करके रेडी हुआ है। और सिर्फ़ दस मिनट के अंदर आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से, बहुत ही बेहतरीन आपका ये नाश्ता बन करके रेडी होगा। तो कितना अच्छा लग रहा है देखने में फ्रेंड्स ना। तो Rakshabandhan का त्यौहार आ रहा है तो इस तरीके से इस नाश्ते को बना करके भाई को खिलाइएगा ज़रूर। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे एक और नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे, thanks for watching.